इस साल को IPL ऑक्शन में कुछ खास देखने को मिला है। कोई खिलाड़ी 25 तो कोई खिलाड़ी 20 करोड़ में बिके हैं। इसी के साथ कुछ ऐसे खिलाड़ी भी हैं जो पहली बार IPL खेलने वाले हैं। बीते 19 दिसंबर को IPL 17 के लिए दुबई में हुए मिनी ऑक्शन में झारखंड के तीन खिलाड़ियों को अलग अलग टीमों ने खरीदा। जमशेदपुर के कुमार कुशाग्रा को दिल्ली कैपिटल्स ने सात दशमलव बीस करोड़ और रांची के सुशांत मिश्रा को गुजरात टाइटंस ने दो दशमलव बीस करोड़ में खरीदा। लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा झारखंड के तीसरे खिलाड़ी को मिली। यह है इक्कीस साल के विकेट कीपर और बाएं हाथ के बल्लेबाज robin minz. मिंज को गुजरात टाइटंस ने तीन दशमलव साठ करोड़ रुपए में खरीदा है। ईएसपीएन क्रिक इन्फो के मुताबिक मिंज पहले आदिवासी खिलाड़ी हैं जिन्हें IPL की किसी टीम में खेलने का मौका मिलने जा रहा है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरुवार को robin minz से मुलाकात की, उन्हें शुभकामना दी। रॉबिन ने bcci से कहा, मैंने तो सोचा भी नहीं था लेकिन हो गया। इस प्राइज को लेकर मैं ये समझ रहा था कि 20 लाख में कोई टीम खरीद ले तो कोई बात नहीं, लेकिन प्राइस बढ़ गया। उन्होंने कहा, टीम में चुने जाने के बाद जब मैंने अपनी मां को फोन किया तो वह रोने लगी, पापा भी रोने लगे। मेरे चयन से मेरे परिवार वाले बहुत खुश हैं। रॉबिन भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के अपना आदर्श मानते हैं। वह कहते हैं, IPL में धोनी भी खेलेंगे, मैं भी खेलूंगा, ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। हालांकि उनसे मेरी क्या किसी की कोई तुलना नहीं हो सकती। हम दोनों में बस इतनी समानता है कि मैं भी उनकी तरह विकेट कीपर और बैट्समैन हूं। रॉबिन बीते चार सालों से झारखंड टीम के साथ जुड़े हुए हैं। इस दौरान उन्हें कई बार महेंद्र सिंह धोनी से मुलाकात करने और उनसे टिप्स लेने का मौका मिला। वह कहते हैं, धोनी सर ने हमेशा यही कहा कि दिमाग को शांत रखकर खेलो और हमेशा आगे की सोचो। रॉबिन एक साधारण परिवार से आते हैं। उन्हें तीन दशमलव साठ करोड़ रुपए में खरीदा गया। इतने पैसे क्या करेंगे, इस सवाल पर वो कहते हैं, इन पैसों का मैं क्या करूंगा या मेरे परिवार वाले क्या करेंगे, इसके बारे में फिलहाल कोई कुछ नहीं सोच रहा है। मेरी बस इतनी तमन्ना है कि मैं IPL में अपने टीम के लिए बेहतर खेलूं और आने वाले समय में टीम इंडिया के लिए भी खेलूं। तो ऐसा ही नए नए अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।